नमस्कार, Radio Hindustan में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता सिंह। भारतीय रेलवे के इतिहास में आज का दिन काफी अहम रहा। 4 मार्च शुक्रवार को भारतीय रेलवे ने इतिहास रच दिया। यात्रियों की सुविधा और सुरक्षा के लिए भारतीय रेलवे लगातार कड़े कदम उठा रहा है। इसी के तहत शुक्रवार को रेलवे ने 2 ट्रेनों की टक्कर करवाई। ट्रेन की स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे रही। इस दौरान एक ट्रेन में खुद केंद्रीय रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw भी सवार रहे, जबकि दूसरी ट्रेन में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन समेत अन्य बड़े अधिकारी बैठे थे। दरअसल ये एक तरह का परीक्षण है जिससे रेल हादसे को रोका जा सके। जिस ट्रेन में रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw सवार थे, वो ट्रेन सामने से आ रही ट्रेन से 380 मीटर पहले ही रुक गई। दरअसल कवच तकनीक की वजह से ही ट्रेन में अपने आप ब्रेक लग गए। इसके द्वारा रेलवे की देसी तकनीक कवच की टेस्टिंग हो गई, जिसके सफल होते ही भारत ने इतिहास रच दिया। रेल मंत्रालय ने वर्षों के शोध के बाद ये तकनीक विकसित की है। KavachRailways की ओर से दुनिया की सबसे सस्ती स्वचालित ट्रेन टक्कर सुरक्षा प्रणाली के रूप में प्रचारित की जा रही है। रेलवे अधिकारियों का कहना है कि कवच के लगने पर संचालन का खर्च 50 लाख रुपए प्रति किलोमीटर आएगा, जबकि वैश्विक स्तर पर इस तरह की सुरक्षा प्रणाली का खर्च प्रति किलोमीटर करीब 2 करोड़ रुपए है। भारतीय रेलवे लगातार कवच तकनीक पर काम कर रहा है, जिसके तहत ये भविष्य में जीरो एक्सीडेंट के लक्ष्य की ओर बढ़ रही है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि कवच के द्वारा देश में हो रहे रेलवे दुर्घटनाओं को रोकने में कामयाबी हासिल हो पाएगी? क्या वाकई में ये एक सफल परीक्षण रहा है? इस पर आपकी क्या राय है, जरूर हमें कमेंट करके बताइए। जुड़े रहिए Radio Hindustan के साथ। नमस्कार।